आज की video mein main aap logon ko blouse के पीछे गले का अलग अलग shape के बारे में पूरी detail से बताऊंगा और क्या क्या पॉपुलर गले का shape होता है उसे मैं Cutting करके भी आप लोगों को बताऊंगा। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं गणेश देवांगन और मेरे YouTube channel Rani tailor and designer में आप लोगों का स्वागत करता हूं। देखिए दोस्तों, जब हम अपनी शॉप में या बुटीक में जब हम कपड़ा स्टिच करते हैं तो कई बार कस्टमर एक साथ चार पांच Blouse लेके आते हैं। तो उनका कहना यह होता है कि हमें पांचों Blouse में या तीन चार Blouse जो भी लेके आते हैं, सभी Blouse में हमको गले का अलग अलग shape चाहिए। तो कई बार क्या है, हम गला गोल और स्क्वायर और दो तीन जो shape होते हैं, कॉमन shape, पान गला है, मटका गला है, वही बस हम design डालते हैं। तो मैं अपने video में आज बहुत सारे आपको गले के design बताऊंगा, यानी कि एक नहीं अनेक। तो आप video को कंटिन्यू देखते रहिए। और आप लोगों से कहना चाहूँगा, अगर आप मेरे चैनल में नए हैं या मेरे video को पसंद करते हैं तो मेरे चैनल को subscribe करके बेल आइकन के बटन को दबाएं, जिससे कि ऐसे ही लेटेस्ट video की अपडेट आप लोगों को मिलती रहे। देखिए, मेरी वैसे पूरी कोशिश यही रहती है कि मैं आपको बहुत ही कम समय में और बहुत ही आसान तरीके से Blouse की Cutting आपको बता सकूं। तो चलिए दोस्तों, अब हम video स्टार्ट करते हैं। देखिए दोस्तों, मैंने पहले तो एक पेपर ले लिया है, ये सब मैंने Cutting करके रखा हुआ है। देखिए, ये जो मैंने Cutting किया हुआ है पेपर को, ये डबल है, जिससे कि आपको गले का जो shape है उसे अच्छे से आपको समझने में परेशानी ना हो। तो चलिए मैं आपको गले की अब design कट करके दिखाता हूँ। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले तो मैं आपको जो कॉमन गला होता है स्क्वायर, जिसे कई लोग बॉक्स भी बोलते हैं, चौरस भी बोलते हैं, मैं उसको आपको Cutting करके बताऊंगा कि उसे कैसे Cutting करते हैं। देखिए दोस्तों, मैं आपको हर टाइप के गले का shape को Cutting करके पूरी detail से आप लोगों को बताऊंगा। तो देखिए दोस्तों, ये वैसे छत्तीस इंच Blouse का फर्मा है। मैं इसमें गले का जो फैलाव है उसे मैं ढाई इंच ले रहा हूँ। ये देखिए, ध्यान रखेंगे आपको Cutting कैसे करना है। और इस साइड भी मैं ढाई इंच ले रहा हूँ। देखिए दोस्तों, मैं आप लोगों से बताना चाहूँगा कि इसमें मैं गला दस इंच डीप के हिसाब से बता रहा हूँ। वैसे इसमें कम ज़्यादा होता है, लेकिन प्रोसेसिंग गले का जो Cutting है वो सेम ही रहेगा। अब देखिए, दस इंच गला है तो मैं यहाँ पर इसको साढ़े दस इंच ले रहा हूँ ये, और एक निशान मैं साढ़े दस इंच में यहाँ पर भी लगा रहा हूँ। अब इसे हम स्केल से सीधा खींच लेंगे। जब भी आप गले की Cutting करते हैं या कोई भी Cutting करते हैं तो आप हमेशा सीधी लकीर खींचने के लिए स्केल का उपयोग करिए। देखिए, और यहाँ पर मैंने जो निशान लगाया था, देखिए यहाँ पर भी साढ़े दस में, यहाँ पर भी साढ़े दस इंच में, दोनों साइड में निशान लगा के ही Cutting करें। ये ऐसा Cutting करना है नहीं कि प्रोफेशनल तरीके से Cutting होता है। अब मैं इसे कैंची से कट कर देता हूँ।
ये बिल्कुल चौकोन गला है, बिल्कुल यहाँ पर भी और इस साइड में भी बिल्कुल गले का बिल्कुल परफेक्ट इसमें स्क्वायर शेप आया हुआ है। देखिए दोस्तों, एक चीज़ का ध्यान रखेंगे आप हमेशा कि सीधी लकीर खींचेंगे तो आपका गला हमेशा स्क्वायर और सीधा ही आएगा। देखिए ये तो स्क्वायर गला हो गया। अब इसी में मैं एक गला आपको Cutting करके और बताता हूँ, जिसको हम लोग कई बार इसको ग्लास शेप बोलते हैं। तो देखिए ग्लास shape cutting करने के लिए हमें क्या करना है, सबसे पहले हमें ढाई इंच में ऊपर से मैं मार्क कर लूँगा गले को फैलाव के लिए, ये ऐसे। और इस साइड भी मैं पहले ढाई इंच में मार्क कर रहा हूँ, साढ़े दस में ड्रा कर रहा हूँ क्योंकि गला हमारा दस इंच है। अब इस साइड भी ये दस इंच में है। देखिए दोस्तों, उसके बाद हमें स्केल से सीधा इसको खींच लेंगे। और देखिए दोस्तों, इस साइड भी पहले स्केल से खींच लेता हूँ मैं, जिससे समझने में आपको परेशानी ना हो। अब देखिए ग्लास शेप की खासियत क्या होती है, मैं इस साइड से इसको, ये देखिए यहाँ पर से मैं इसको ले रहा हूँ दो इंच में। ये पूरी तरह से स्क्वायर नहीं होता, इसका जो शेप है वो ग्लास के शेप की तरह होता है। ये देखिए, अब इसे भी कैंची से कट करके दिखाता हूँ इसका शेप कैसे आया है। ये बिल्कुल यहाँ पर से ये कम है और यहाँ से इसका फैलाव ज़्यादा है। बनने के बाद बिल्कुल ये ऐसे आएगा। देखिए ये दो शेप स्क्वायर का कॉमन है, कई बार ग्लास शेप और कई बार कस्टमर स्क्वायर गला ही बोलते हैं। तो देखिए उसके बाद मैं आप लोगों को बताऊंगा गोल गला के बारे में। तो देखिए दोस्तों, मैं इसमें पहले से ड्रा करके रख लिया हूँ। देखिए यहाँ से ढाई इंच में और यहाँ पर भी ढाई इंच और ये साढ़े दस इंच है हमारा। देखिए गोल गला Cutting करने के लिए मैं आपको एकदम बहुत ही आसान तरीका बताता हूँ। अगर आपके पास में फ्रेंच कर्व है, देखिए अगर फ्रेंच कर्व है तो आप इसे यहाँ पर ऐसा रख के गोल ले सकते हैं, लेकिन अगर आपके पास में फ्रेंच कर्व नहीं है तो आपको प्रॉपर गोल कैसे लगाना है, तो देखिए इस कॉर्नर से आपको पौन इंच, ये पौन इंच में आप निशान लगा लीजिए। देखिए यहाँ पर से मैंने पौन इंच में निशान लगाया है। अब इसको यहाँ पर से बिल्कुल ऐसे ला के मिला लीजिए। ये देखिए, अब मैं इसको काट के दिखाता हूँ। ये बिल्कुल आपका एकदम प्रॉपर गोल शेप आया हुआ है। देखिए गले का गोल शेप लेने के लिए ध्यान रखेंगे, यहाँ पर से हमको पौन इंच लगाना है निशान, यानी कि क्वार्टर इंच कम एक इंच में। देखिए ये एक गोल गला हो गया और एक गोल गला मैं आपको और दिखाता हूँ। इसके लिए मैं अलग से एक और पेपर ले लिया हूँ। देखिए इसमें हमें क्या करना है, तो ध्यान रखेंगे इसमें हमें यहाँ पर से देखिए दोस्तों इस कॉर्नर से हमको आधा इंच में निशान लगाना है। देखिए फिर गले का shape कैसा चेंज हो जाएगा आप, आप देखेंगे। ये कॉर्नर से हमने आधा इंच में निशान लगा दिया है, ये देखिए। अब इसी को हम यहीं पर से ये लाके यहीं पर मिला देंगे। ये देखिए मैंने आधा इंच लिया। देखिए दोस्तों, इससे पहले मैंने पौन इंच लिया था, अब मैं इसमें आधा इंच लिया हूँ। तो देखिए अब इसे भी मैं कट कर लेता हूँ, फिर आपको दिखाऊंगा गले का shape कैसा है। ये देखिए, ये बिल्कुल एकदम बोलना चाहिए लास्ट में राउंड बना हुआ है। ये हल्का सा जब बनने के बाद हल्का सा ये स्क्वायर जैसा लुक देगा हमको। तो देखिए मैंने दो आपको गले का shape बताया गोल में। अब आते हैं हम बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर गला जो लोग ज़्यादा पसंद करते हैं, जिसे हम स्वीट हार्ट Neck भी बोलते हैं। तो उसके लिए दोस्तों ध्यान रखेंगे हमें कैसे करना है। हमको नीचे यहाँ पर टेप रख के हमको देखिए मैं इसमें तीन इंच में निशान लगा रहा हूँ, ये तीन इंच में। अब इसको यहाँ पर लाके मिला दूंगा। ये देखिए मैंने तीन इंच में लाके मिलाया यहाँ पर। इस गले को स्वीट हार्ट गला बोलते हैं। अब इसे भी मैं कट कर लेता हूँ। ये स्वीट हार्ट गला है। इसी में एक प्रकार का गला और बनता है, चलो मैं उसको भी दिखाता हूँ आपको। उसके लिए भी मैंने अलग से एक पेपर ले लिया है। तो देखेंगे यहाँ पर से मैं इसे तीन इंच में निशान लगा रहा हूँ। अब देखिए इसको यहाँ पर से मैं यहाँ पर कर्व लूँगा, ये ऐसा, और ला के इसको लास्ट में मिला देंगे। ये भी एक बहुत ही बढ़िया shape है गले का। इसमें पाइपिंग लगाने के बाद ये गला बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगता है। देखिए दोस्तों, आप चाहें तो अपने Blouse में इसे भी बना सकते हैं और मुझे नीचे कमेंट्स में बताइए कि आपको कौन सा गले का shape अच्छा लगा। तो देखिए इसी में मैं अभी एक और गले का shape बताता हूँ आपको। देखिए मैंने नीचे से यहाँ पर तीन इंच लिया हुआ था, तो इसे मैं इसमें थोड़ा सा इसको बढ़ा रहा हूँ। इसको मैं ले रहा हूँ चार इंच में, ये देखेंगे। अब हमें क्या करना है, देखिए दोस्तों इस साइड से अगर हम चाहें तो इसे फ्रेंच कर्व से भी इसका shape ले सकते हैं। ये देखिए ऐसा, तो मैं इसमें फ्रेंच कर्व से ले रहा हूँ shape इसका, और चाहे तो इसको थोड़ा सा ब्रॉड भी कर सकते हैं। तो देखिए मैं इसको थोड़ा सा अंदर की ओर इसको ब्रॉड ले रहा हूँ। अब इसको यहाँ पर से ये बिल्कुल ऐसा, ये भी एक बहुत ही बेहतरीन गले का shape है। चलो उसको भी मैं कट करके दिखाता हूँ आपको। ये भी बहुत ही गले का shape, बहुत बढ़िया shape है। इसमें ध्यान रखेंगे आपको कि इसमें आपको डोरी लगानी पड़ेगी, तभी इसका shape बिल्कुल प्रॉपर पहनने के बाद इसका लुक आएगा।
तो देखिए मैंने आपको इसी शेप में मैंने तीन आपको गले के डिजाइन बताए हैं। अब देखिए इसी में मैं एक और अलग शेप बताता हूँ आपको। देखिए उसके लिए भी मैंने पेपर ले लिया है और यहाँ पर से देखिए, यहाँ पर से मैं साढ़े चार इंच में देखिए यहाँ पर एक निशान लगा लिया हूँ। इसको मैं स्केल से ये ऐसा कर लिया और ये फ्रेंच कर्व से देखिए दोस्तों, ये फ्रेंच कर्व से मैं इसको बिल्कुल लाके यहाँ पर मिला रहा हूँ। ये देखिए ये भी एक प्रकार का शेप बन गया है दोस्तों। देखिए ये भी बहुत सुंदर शेप है। इसे भी मैं कैंची से कट करके दिखाता हूँ आपको। इसमें भी आपको डोरी लगानी पड़ेगी। अगर आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा क्रिएटिविटी भी दिखा सकते हैं। यहाँ पर इसमें लूप या बॉल लगा सकते हैं, जिससे आप कस्टमर से इसका डिज़ाइन का अलग से आप चार्ज कर सकते हैं। इसमें भी डोरी लगाना कंपलसरी ही रहेगा आपको। चलिए मैं आपको इसी में एक और डिजाइन बताता हूँ। मैं यहाँ पर टेप रख के इसे भी साढ़े चार इंच में यहाँ से जहाँ भी साढ़े चार इंच आ रहा है दोस्तों वहाँ पर आपको मार्क कर लेना है। उसके बाद यहाँ से इसे बिल्कुल ऐसा खींच लेना है स्केल से। सेम दोस्तों, अब देखिए इसको फ्रेंच कर्व से मैं शेप ले रहा हूँ। अगर आपके पास फ्रेंच कर्व नहीं है तो आप हाथ से भी इसको ले सकते हैं, लेकिन जब हाथ से लेंगे थोड़ी परेशानियों का सामना आपको कर सक, करना पड़ सकता है। देखिए साढ़े चार इंच लिया है मैंने, तो अब मैं इसको डेढ़ डेढ़ इंच में तीन जगह निशान लाऊंगा, एक दो, अब ये तीसरा। अब इसी को ही यहाँ पर से हम ऐसा राउंड, ये ऐसा राउंड शेप ले सकते हैं। तो चलिए इसे भी मैं कट करके दिखाता हूँ। ये भी कितना सुंदर शेप आया हुआ है। देखिए दोस्तों, मैं आपको जो गले का शेप दिखा रहा हूँ ये आपको किसी भी और बुक में नहीं मिलेगा। मैं आपको अपने Blouse के लिए या कस्टमरों के Blouse के लिए आप ये डिज़ाइन को Cutting करके बना सकते हैं, लेकिन ध्यान रखेंगे ये अगर आप गला बनाएंगे तो इसे आपको कैनवास में या फिर बकरम में बनाना पड़ेगा, नहीं तो इसका प्रॉपर राउंड जो शेप है वो कपड़े में नहीं बनेगा। तो चलिए मैं आपको अब दूसरा शेप दिखाता हूँ। देखिए दोस्तों, अब मैं आपको जो शेप दिखा रहा हूँ ये बहुत ही ज़्यादा, हाँ दोस्तों, ये बहुत ही ज़्यादा बनाया जाता है, जिसे हम मटका गला भी कहते हैं, कई लोग इसे सुराही गला भी बोलते हैं। तो देखिए उसके लिए हमें क्या करना है, ध्यान रखेंगे इस बात को कि मैं इसमें चार इंच में निशान लगा रहा हूँ ऊपर से ये, और यहाँ पर इसका सेंटर आ गया दो इंच। अब देखिए दोस्तों, इसे भी आप चाहे तो ऐसा फ्रेंच कर्व से ले सकते हैं, ये ऐसे। अब यहीं पर से इसको ऐसा, ये देखिए, ये ऐसे रख के आप इसे ड्रा कर सकते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर गला है दोस्तों। ये आमतौर पे हर कोई ये गले को एक ना एक बार अपने Blouse में बनाया हुआ रहता है। ये शेप बहुत ही बेहतरीन शेप रहता है। चलो इसको भी कट करके मैं दिखाता हूँ। ये मटका गला है, इसी में मैं देखिए यहाँ पर इसका ज़्यादा फैलाव हुआ है। अब मैं आपको जो Cutting बताऊंगा मटके गले का, वो बिना फ्रेंच कर्व के बताऊंगा। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ उसे भी। देखिए मैंने चार इंच में यहाँ पर उसमें भी निशान लगाया था, इसमें भी, इसका सेंटर दो इंच में निशान लगा लीजिए। अब देखिए यहाँ पर आप निशान लगा लीजिए आधे इंच में। अब इसे बिल्कुल यहाँ पर से ऐसे मिलाते हुए इसको लाके ऐसे मिला लीजिए, ये देखिए। उसके बाद आपको इस साइड जितना भी फैलाना है फैला सकते हो। अगर आपको कम फैलाव चाहिए तो कम कर सकते हो, नहीं तो आप ऐसा ब्रॉड भी इसको ले सकते हो, क्योंकि मटका गला बिना डोरी के कभी भी इसका लुक नहीं आता। तो देखिए मैं इसमें हल्का ही फैला रहा हूँ, क्योंकि मैंने पिछले बार गले में इसको ज़्यादा फैला लिया था। ये ये देखिए, अब इसे भी मैं कट करके दिखाता हूँ। ये भी इसका कितना बढ़िया शेप आया हुआ है। बिल्कुल आप अपने Blouse में या कस्टमर के Blouse में इसे ट्राई कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों, अब मैं आपको इसी में ही एक मटके गले में भी एक अलग से इसमें शेप बताता हूँ। देखिए उसके लिए भी हमको क्या करना है, चार इंच में निशान लगा लीजिए और यहाँ पर दो इंच में, यहाँ पर आधा इंच। देखिए दोस्तों मैं कैसा ड्रा कर रहा हूँ, बिल्कुल आपको ध्यान से देखना है। मैंने इसको नीचे की तरफ वी कर लिया है, तो इसमें गले का शेप बिल्कुल चेंज हो गया है, लेकिन बनने के बाद और Cutting होने के बाद इसमें बहुत ही बढ़िया लुक आता है। चलो इसे भी कैंची से कट कर लेते हैं। ये भी कितना बढ़िया इसका शेप आया हुआ है। देखिए मैं आपको कोशिश यही कर रहा हूँ कि मैं आपको अच्छे से अच्छे गले के डिजाइन आपको बता सकूं। आप video को कंटिन्यू देखेंगे तो मैं भी आगे और भी बहुत बढ़िया बढ़िया इसमें गले का शेप बताऊंगा। तो चलिए मैं आपको अब अगला शेप बताता हूँ। तो देखिए मैंने आपको स्वीट हार्ट गला बताया ही था मैंने, तो अब देखिए मैंने उसमें थोड़ा सा फ़र्क करता हूँ। देखिए दोस्तों यहाँ पर से मैं आठ इंच में निशान लगा रहा हूँ और देखिए दोस्तों यहीं पर से मैं इसमें दो राउंड बना देता हूँ, ये ऐसे। अब इसे भी मैं कैंची से कट करके दिखाता हूँ। ये भी कितना बेहतरीन शेप है गले का, आप चाहे तो इसे भी अपने Blouse में बना सकते हैं। अब आते हैं दोस्तों मैं पान गले का शेप, उसकी Cutting कैसे करेंगे। तो देखिए दोस्तों उसके लिए मैं यहाँ पर से देखिए आठ इंच में निशान लगा रहा हूँ और यहीं पर से ही हमको इसको यहाँ पर से ऐसे घुमाव दे देना है। ये देखिए मैंने आठ इंच में लगाया था निशान, क्योंकि गला हमारा दस इंच है, आप चाहे तो इसको घटा बढ़ा भी सकते हैं। तो चलिए इसको भी मैं कट करके दिखाता हूँ।
देखिए ये भी बहुत बेहतरीन गले का शेप है, ये पान गला बोलते हैं इसे। अब इसी में हम वी भी बना सकते हैं। तो वी के लिए मैं आपको बताता हूं मैं कि उसमें क्या करना है। देखिए दोस्तों, आप आठ इंच में ही निशान लगा लीजिए। अब इसे यहाँ पर से डायरेक्ट सिंपल ऐसा मोड़ लीजिए। तो देखिए ये भी एक अलग शेप ही बन जाएगा। देखिए दोस्तों, मैं आपको गले में हर गले का अलग अलग शेप बता रहा हूँ, आप ध्यान से देखते रहिए बिल्कुल इसे। ये भी अलग ही है। अब चलिए मैं आपको वी गला कैसे Cutting करेंगे उसके लिए बताता हूँ। देखिए वी गला Cutting करने के लिए आप चाहे तो इसे डायरेक्ट ये यहाँ से ऐसा इसके लेके वी कर सकते हैं, ये ऐसा। अब मैं इसको कट करके दिखाता हूँ। ये देखिए ये वी गला है। देखिए दोस्तों, कई बार क्या होता है, हमें वी गला बहुत छोटा लगता है तो हमें डीप करना है। तो डीप करने के लिए मैं आपको इसका बताता हूँ, इसको डीप कैसे करेंगे, इनके गले को फैलाएंगे कैसे। हल्का सा आप इसे यहाँ पर से ये, ये देखिए यहाँ पर लाके मिला दीजिए। अभी गले का इसका शेप चेंज हो जाएगा, लेकिन दिखेगा आपको वी ही। गला इसका फैल गया और बिल्कुल लुक में ये वी है। तो देखिए वी भी दो तरीके से Cutting होता है। अब देख, देख लिए आपने कि कैसा अलग अलग Cutting होता है। अब मैं आपको एक वी और इसी में दिखाता हूं। उसके लिए हमें क्या करना है दोस्तों, यहां पर से हमें टेप रख लीजिए आप चार इंच, ये चार इंच, और यहाँ पर से आप इसे ऐसे ला के इसमें मिला दीजिए। देखिए दोस्तों, दिखने में ये भी वी ही आएगा, लेकिन इसका गले का जो फैलाव है ये बदल जाएगा। ये भी वीच है। देखिए मैंने आपको तीन तरीके से भी बताया है। पहले वी में हमारा जो गले का जो फैलाव था कम था, सेकंड में थोड़ा उससे ज़्यादा हुआ और तीसरे में उससे ज़्यादा हुआ। तो आपको इसमें से कौन सा वी अच्छा लगा मुझे नीचे कमेंट्स बॉक्स में बताइए। उसके बाद आते हैं दोस्तों, हाँ मैं आपको एक ऐसा गला बताऊंगा जो आमतौर पे बनता तो बहुत कम है, लेकिन इसको बहुत ही ज़्यादा लोग पसंद करते हैं। तो देखिए उसके लिए सबसे पहले हमें क्या करना है, तो देखिए हमें कंपलसरी यहाँ पर से पहले तो हम इसे यहाँ पर राउंड कर लेंगे पौन इंच में, जैसे हम राउंड लेते हैं गले को, ये राउंड ले लिए। अब हमें यहाँ पर से डेढ़ डेढ़ इंच में ऐसा निशान लगा लेना है। यहाँ पर भी डेढ़ इंच करीब आ गया है। अब देखिए मैं कैसे कर रहा हूँ, इसको राउंड बना रहा हूँ। देखिए दोस्तों, मैं अपने हिसाब से इसका राउंड ले रहा हूँ। आप चाहे तो इसे एक प्रॉपर राउंड बनाने के लिए आप कोई भी फर्मा बना लीजिए, उसके बाद आप ये राउंड करिए। देखिए दोस्तों, अगर हम चाहें, अगर ये Design हम बनाते हैं तो हम कमर में भी इसी Design को बना सकते हैं। इसमें भी आप डेढ़ डेढ़ इंच ऐसा रख लीजिए। ये देखिए कितना सुंदर लग रहा है। अब इसे भी हम Cutting कर लेते हैं।
ये बिल्कुल कितना बेहतरीन बना हुआ है। आप ये Design को बिल्कुल अपने Blouse में बनाइए या कस्टमर के Blouse में बनाइए, कस्टमर बहुत ही ज़्यादा खुश हो जाएगा। लेकिन ये Design बनाने के लिए एक बात का ध्यान रखेंगे कि इसको डायरेक्ट आप कपड़े में Cutting मत करिए, इसको कैनवास में ड्रा कर लीजिए यानी बकरम में, उसके बाद इसे बनाइए, तभी ये अच्छे से बनेगा, नहीं तो नहीं बनेगा। देखिए दोस्तों कितना अच्छा लग रहा है ये Design. आप इसे कस्टमर के Blouse में ट्राई कर सकते हैं, लेकिन एक बात का ध्यान रखेंगे कि ये गला जब भी आप Cutting करें तो कपड़े में इसको डायरेक्ट Cutting ना करें, इसे कैनवास में Cutting करिए, उसके बाद इसे कपड़े में रख के पलटा लीजिए, तभी इसकी फिनिशिंग अच्छी आएगी। ध्यान रखेंगे इस बात का। तो चलिए मैं आपको इसी राउंड शेप में एक Design और बताता हूं मैं। दोस्तों ये जो Design है उसके लिए क्या करना है हमें, देखिए मैंने सभी गले में ये स्क्वायर बना के रखा था डब्बा। अब देखिए क्या करना है, तो ध्यान रखेंगे हमको इसको यहाँ पर एक साइड हमें इसे भी यहाँ पर से डेढ़ डेढ़ इंच में, ये डेढ़ इंच और डेढ़ इंच, ये भी डेढ़ इंच, डेढ़ डेढ़ इंच में हमको निशान लगा लेना है। अब इसे भी हम यहाँ पर राउंड बना लेंगे। अब इसे भी हम Cutting कर सकते हैं। देखिए दोस्तों इस बात का ध्यान रखेंगे, ऐसे गले जब भी आप बनाते हैं तो कस्टमर से आप इसका एक्स्ट्रा चार्ज कर सकते हैं, क्योंकि ये सब गले बनाने में थोड़ा टाइम लगता है। तो देखिए अब इसी में मैं एक और आपको Design बताता हूँ। इसके लिए भी मैं इसके खोल लेता हूँ ये ऐसा। अब देखिए इसे मैं कैसा ड्रा कर रहा हूँ, हल्का सा इसको मैंने तिरछा ड्रा किया हुआ है। जैसे हमने इसको Cutting कर लिया, उसके बाद हम यहाँ पर ऐसे इसमें लूप लगा सकते हैं। दोस्तों लूप मतलब समझ गए होंगे आप, डोरी पलटाने के बाद जो लगाते हैं। अब इसके अंदर हम कंट्रास्ट में ऐसा डोरी पलटा के इसके अंदर से लेके यहाँ पर इसे बाहर निकाल लीजिए, और वैसे इस साइड भी ये बाहर ऐसा निकाल के यहाँ पर बांधने के लिए, और इसमें आप ऐसा तिकोन तिकोन अभी जैसे चल रहा है Blouse में बहुत सारे पम-पम आप कपड़े से बना सकते हैं, बहुत ही प्यारा लुक आएगा दोस्तों। ये देखिए कितना बेहतरीन लग रहा है ये Design. ये सब Design से आप एक्स्ट्रा पैसे कमा सकते हैं अपने कस्टमर से लेके। ये हो गया दोस्तों। चलिए मैं अभी तिरछे में एक और Design बताता हूँ, ये भी बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर है। देखिए इसे क्या करना है, हम चाहे तो इसे भी यहाँ पर से ऐसा ये तिरछा, और देखिए दोस्तों इसको भी हम यहाँ बड़ा राउंड ऐसा तीन राउंड ले सकते हैं, और इसे हम यहाँ पर चाहे तो इसको डोरी से भी अटैच कर सकते हैं। डोरी से कैसा, तो देखिए यहाँ से एक डोरी, यहाँ से एक डोरी और यहाँ से एक डोरी, ये ऐसा भी आप Design बना सकते हैं। और यहाँ पर आप एक बटन लगा सकते हैं। तो देखिए ये भी Design बहुत ही अच्छा है। अब आते हैं दोस्तों इसी टाइप टाइप के मैं एक डिजाइन और दिखाता हूँ आपको। तो इसमें क्या करना है दोस्तों, इसमें दोस्तों देखिए हमने यहाँ पर से इसको ऐसा तिरछा ले लिया है। अब इस साइड आप राउंड बना लीजिए ये ऐसा, और यहीं से आप इसमें ऐसा डोरी लेके यहाँ पर बटन लगा सकते हैं। अगर आप चाहें तो ये डोरी को यहाँ पर बटन लगा के निकाल के इसे भी यहाँ पर पम पम लगा सकते हैं। देखिए दोस्तों ये सब जो डिजाइन है, ये डिजाइन के आप कस्टमर से चार्जेस कर सकते हैं और इसमें ज़्यादा टाइम लगता भी नहीं है, आप इससे एक्स्ट्रा इनकम कर ले सकते हैं। तो देखिए दोस्तों इसी में ही मैं आपको एक तरीका और बताऊंगा। देखिए इन लोगों को मैं Cutting करके नहीं दिखा रहा हूँ, ये आप चाहें तो यहाँ पर और यहाँ पर और यहाँ पर भी आप डोरी लगा सकते हैं, इसका लुक बहुत ही अच्छा आएगा। देखिए दोस्तों अब मैं आपको जो लास्ट में जो गला बता रहा हूँ, ये गला बहुत ही ज़्यादा सुंदर आता है बनने के बाद, लेकिन ये आपके ऊपर डिपेंड है कि आप कस्टमर से कितना इसका चार्जेस लेना चाहते हैं। देखिए दोस्तों सबसे पहले तो इस बात का ध्यान रखेंगे कि मैंने गले में ऐसा बॉक्स सभी में बना के रखा हुआ है। क्यों बना के रखा हुआ है? जिससे कि हमको ब्लाउज़ की Cutting यानी कि गले की Cutting करने में हमको परेशानियों का सामना ना करना पड़े। देखिए दोस्तों हम यहाँ पर से इसे राउंड ऐसा ले लेंगे, इस साइड भी हम इसे ऐसे ही राउंड ले लेंगे। अब देखिए ये राउंड होने के बाद दोस्तों हमें क्या करना है, हमें यहाँ पर से ऐसा पूरा लुप्पी लगाते हुए चलना है। ये लूप दोस्तों डोरी को पलटा के बनाया जाता है, ये वो है, ध्यान रखेंगे आप। आमतौर पे ये डिजाइन बहुत ज़्यादा पॉपुलर है, इसमें आप डोरी लगा लीजिए ऐसा इसके अंदर, और दोस्तों इसके बीच में आप मोती भी लगा सकते हैं। देखिए ध्यान रखेंगे डोरी, पाइपिंग और लूप ये आपका कंट्रास्ट होना चाहिए, तभी आपको बनने के बाद ब्लाउज की सुंदरता बढ़ेगी। ध्यान रखेंगे इसमें आप डोरी के अंदर मोती लगा सकते हैं, यानी कि ये लूप फिर मोती फिर लूप फिर मोती, इससे ब्लाउज का जो लुक है बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन आता है। देखिए दोस्तों मैंने आपको एक नहीं अनेक गले के डिजाइन बताए हैं। उम्मीद करता हूं कि आपको गले के डिजाइन पसंद आई होगी। आपको इस इन सब गले में कौन सी डिजाइन पसंद आई मुझे नीचे कमेंट्स बॉक्स बताइए। साथ ही साथ यह वीडियो अपने दोस्तों को, रिश्तेदारों को शेयर करें। तो मिलते हैं अपने किसी ऐसी जानकारी भरे वीडियो में। जब तक के लिए take care, thank you for watching, जय हिंद।